प्रोकबडी लीग 2021 मैच में आखिरकार एक टीम को जीत हासिल हो गई है और एक टीम साथ दिनों के बावजूद लीग स्टेज में चलने के बावजूद अभी भी जीत का इंतजार कर रही है इसके लावा दो टीमे और आपने सामने आये थी इस पर डिटेल में बात करेंगे लेकिर उससे पहले आपके फायदे की बात क्योंकि भारत का सबसे बड़ा गेमिंग प्लाटपॉर्म विंजो आ गया है यहाँ पे सौ से जादा गेम से वो भी बारा भाशाओ में और सबसे अ कूपन्स और इन कूपन्स का फायदा क्या है आप Amazon, Big Basket, Host Star पे जाके इन कूपन्स का इस्तमाल कर सकते हैं चलिए वापस मैच पे आते हैं क्योंकि पहला मुकाबला हुआ पुनेरी पल्टन वसेज पटना पाइरेट्स पुनेरी पल्टन्स इस मैच में हार गई पटना पाइ उनका रेडिंग डिपार्टमेंट काफी अच्छा रहा हुँए उनके लिए डिफेंस काफी जाधा चला एक खामी जो रहेगी वो मोनु गोयत कि रहेगी क्योंकि इनसे काफी उम्मीदे की जाती है बीते कुछ मैचेस में बीते दो मैचेस में अच्छा किया है इस टीम के लेकिन जब आज उत्रे तो रेडिंग में इतना जाधा पॉइंट कमा नहीं पाये लेकिन डिफेंस में टीम के लिए दो टाकल पॉइंट जरूर निकाले रेड की बात की जो है तो एक रेड पॉइंट निकाला और उस रेड पॉइंट में तीन एक्स्टा पॉइंट भी न इच्छा रहा सूपर टेन उन्होंने अपना निकाला इसके साथ प्रशांत कुमार रहा है पाच रेट पॉइंट्स उनके खाते में गए डिफेंस की बात की जाए तो सुनील के नाम चार पॉइंट्स रहे साजिन ने तीन पॉइंट्स निकाले और मोहमद रिजा तीन टाकल इस इनके नाम रहे इस टीम में अगर आप एक मोनु गोयत को साइड कर दे जाए तो बाकी सारे प्लेयर्स का ओवराल परफॉर्मेंस रहा इस टीम परफॉर्मेंस रहा जिसे जीत हासल हुई है इसके साइड में पुनेरी पलतन्स के लिए कुछ भी सही नहीं रहा तीम में क छे पॉइंट्स लिए अभिशेक पंकज के नाम दो दो रेट पॉइंट्स रहे अगर आप चार्ट उठाके देखेंगे तो इतना जादा अच्छा देखता नहीं है और डिफेंस की बात की जो है तो सोंबीर के नाम तीन टैकल पॉइंट्स रहे विशाल भारत दुआज के ही टैकल पॉइंट्स निकले हैं सिर्फ तीन प्योर डिफेंडर सोंबीर ने निकाले हैं और एक विशाल भारत दुआज ने निकाला था अब ये उपर उपर की बात हो गई इस मैच के अभी इन डिटेल बात की जाए तो ऐसा कहा जा सकता है कि पुनेरी पल्टन ने कई बा बराबर करके चला लेकिन जब सेकिंड हाफ शुरू हुआ तो पटना पाइरेट फिर से पुनेरी पल्टन पे हावी हुआ और इस बान मुकाबला जो है वो 15 से 22 के माजन तक पटना पाइरेट्स लेके चली गई इसके बाद एक छोटा सा कमबैक पुनेरी पल्टन की तरफ स फिर से दिखाई दिया इस बाद टीम ने 5 continuous points निकाले लेकिन उसके बाद फिर ये उपर नीचे वाला खेल चलता रहा और पटना पाइरेट्स ने एंड में आके बाजी माल ली अपने नाम कर ली 26 अड़ते से ये मुकाबला किया डू और डाइस सबसे जादा नजरे इसी प लाउट भी किया पहले में मैंने आपको बताया कि फर्स्ट हाफ में मिस किया था और पुनेरी के लिए जो थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स रही वो एक टीम एफट रहा और उसके साथ जो continuous players को change किया गया सेटल नहीं होने दिया ये एक बहुत बड़ा concern रहा इसके बाद द खलाइवास के खिलाफ उसके बाद दूसरा मुकाबला खेला तो उसमें हार आई इस दूसरी दरफ हर्याना Steelers की बात की जए तो उन्होंने दो मुकाबले खेले दोनों हारे अब इस मैच में एक टीम को आखिरकार जीत मिलनी थी और वो जीत रही हर्याना Steelers के नाम 37-39 से अ जो कि बोनस पॉइंट्स इतने लिए गए हैं इस मैच में 17 बोनस पॉइंट्स तेलगू टाइटन्स की टीम ने लिए हैं जो सैतिस पॉइंट्स मिले हैं उसमें से पूरे 17 पॉइंट्स बोनस के जरीए आये हैं जो सिध्धात देसाई ने निकाले हैं अंकित बेनिवाल न निकालके दिये बोनस के लावा अगर प्लेयर्स की बात की जए तो सिधात देशाई एक बड़ा नाम है टीम को अकेले चलाते हैं पिछले कुछ मैचेस में हमने देखा है अगर सिधात देशाई चले तो तेलवू टाइटन्स आगे का सास्ता अराम से तैय कर सकती है इस मैच म और उन्होंने 9 devil निकाले है जिसमें से 4 points raid के आए हैं और 5 points bonus से निकाले है उन्होंने अंकित बेनिवाल की बात कीति जए है तो उनके नाम भी 9 points रहे तीन reading points और 6 bonus points उनके नाम रहे है राकेश गोव्रा की बात की जए है टो साथ पॉइंट्स इन्होंने निकाले हैं एक रेडिंग एक टैकल और पाच बोनस पॉइंट्स तेलगू टाइटन्स पूरा बोनस पे खेली है लेकिन उसके बाद भी जीत से काफी दूर रह गई है टाकल की बात की जाये तो कुल पाच पॉइंट्स टाकल के जरीया आये जहा आप समझ लीजे कि अगर आप बोनस पे ही चल रहे हैं उसके बाद भी इतना क्लोज मुकाबला लेके गए हैं सिद्धाद इसाई थोड़सा और चल जाते तो शायद ये पहली जीत तेलगू टाइटन्स के लिए हो जाती दूसरी दरफ हर्याना स्टीलर्स की बात की जाये तो पहली जीत इस लीग में उनके लिए आ गई है दो हार के बाद तीसरे मैच में जब उत्रे तो एक जीत आई बीतु महेंतर जिनकी चल्चा में आपसे कल भी कर रही थी बारा रेड पॉइंट्स उन्होंने निकाले हैं इसके लावा रोहित गूलिया आठ पॉइंट्स उ निकाले सुरिंद्रुनादा ने तीन टैकल पॉइंट्स निकाले और जैदीब कुल्दीब जो टीम के प्राइम डिफेंडर है उनके नाम इस मैच में सिर्फ एक टैकल पॉइंट रहा ओवर अगर देखा जाए तो 21 पॉइंट्स निकाले हैं और 11 टैकल पॉइंट्स टीम म आपको मिलती रहेगी इसके साथ ही अगर आपने नए चानल ललन टाप स्पोर्च को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसका लिंग आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां जाकर हमारे नए चानल को सब्सक्राइब भी कीजएगा वहां पे आपको कई नई सारी ता पहानिया मिलते रहेंगे तो जुड़े रहिए हमारे साथ देखते रहिए दील ललन टाप शुक्रिया